अक्टूबर माह का पहला सप्ताह कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है? जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी 1 अक्टूबर से 7 अक्टूबर तक के कुंभ राशि फल के बारे में। इन 7 दिनों में कौन-कौन से ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, किन ग्रहों की युति होने वाली है और किस तरह के प्रभाव इन सभी के द्वारा आपकी दिनचर्या में होने वाले हैं, तो सारी जानकारी मिलेगी आपको आज की इस वीडियो में विस्तार से। आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में, हर ग्रह के प्रभाव के बारे में, क्योंकि ये सप्ताह ग्रहों के राशि परिवर्तन के द्वारा होने वाले बदलावों के लिए खास है और भी कई खास चीज़ें होने वाली हैं। तो जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो देखिए, अक्टूबर का महीने की जो ऐसी ही शुरुआत होगी तो ग्रहों का राशि परिवर्तन होना शुरू हो जाएगा। 1 अक्टूबर से 7 अक्टूबर तक अगर मैं ग्रहों के गोचर की ही सबसे पहले बात करूंगी, बाकी जो तिथि नक्षत्र हैं उनकी बाद में बात करूंगी। तो देखिए, 1 अक्टूबर के दिन होगा बुध का राशि परिवर्तन। बुध उच्च के हो जाएंगे, बुध आ जाएंगे कन्या राशि में, जो अपनी उनकी खुद की राशि है और उच्च की राशि है। दूसरा राशि परिवर्तन जो होगा वो होगा अगले ही दिन 2 अक्टूबर को। 2 अक्टूबर को जो शुक्र हैं वो कर्क राशि से निकलकर सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे, आपके सप्तम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। तीसरा जो राशि परिवर्तन होगा वो होगा 3 अक्टूबर को। अब 3 अक्टूबर को क्या होगा कि मंगल का राशि परिवर्तन होगा। मंगल अभी तक सूर्य के साथ विराजमान थे कन्या राशि में, लेकिन 3 अक्टूबर को यह कहाँ आ जाएंगे? आपके भाग्य के भाव में, यानी तुला राशि में इनका गोचर हो जाएगा। केतु के साथ मंगल की युति हो जाएगी। और मैं आपको बता दूं, मंगल के छायाग्रह केतु कहे जाते हैं, तो इनका जबरदस्त प्रभाव देखने को मिलेगा तुला राशि में मंगल और केतु की युति का। तो ये 3 ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा जिससे कई तरह के योग बनेंगे। जैसे कि कन्या राशि में 1 अक्टूबर को ही जो बुध जाएंगे तो बुध के साथ सूर्य की युति से बुधादित्य राजयोग बनेगा, और क्योंकि बुध उच्च के होंगे तो बुधादित्य राजयोग जो बनेगा वो बहुत जबरदस्त बनेगा। जो कहते हैं ना राजयोग का फल मिला, वैसे फल देने वाला ये योग बनेगा। बाकी जो आ, मैं चंद्रमा की स्थिति की बात करूं, क्योंकि जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है, तो चंद्रमा मेष राशि से गोचर करेंगे और मेष राशि से गोचर करते हुए ये मिथुन राशि तक आएंगे। मेष, वृषभ और मिथुन, इन तीन भावों में चंद्रमा की सक्रियता बनी रहेगी। अब ये जो सप्ताह है, श्राद्ध पक्ष चल रहा है। 1 अक्टूबर से जो श्राद्ध हैं वो श्राद्ध शुरू होंगे। द्वितीय श्राद्ध रहेगा सुबह तक और उसके बाद तृतीय श्राद्ध भी इसी दिन शुरू हो जाएगा। तो श्राद्ध पक्ष ये चल रहा है, तो उपायों के लिए भी बहुत अच्छा है, दान पुण्य करने के लिए भी ये सप्ताह बहुत अच्छा है। तो ये हो गई ग्रहों की स्थितियाँ। अब चलिए जान लेते हैं कि क्या कुछ खास आपके लिए रहेगा। तो देखिए, बुध के मैं पहले राशि परिवर्तन के बारे में आपको बता दूं। बुध का राशि परिवर्तन का जो प्रभाव है उसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ, तो आप उसे देख सकते हैं।
और सप्ताह की मैं बात करूं तो स्वास्थ्य के लिहाज से वैसे तो चीज़ें ठीक दिख रही हैं, लेकिन छोटी मोटी समस्याएं कुछ हो सकती हैं। छोटी मोटी ही होंगी, ऐसा कोई बड़ी दिक्कतें नहीं होंगी, लेकिन फिर भी आपको ध्यान ज़रूर रखना होगा। और इस राशि के लोगों का जो ये सप्ताह का लगभग समय है ना, वो अनुकूल ही रहने वाला है। आप अपने कार्य को योजनाबद्ध तरीके से करेंगे, नई दिशा में आपको सफलता मिलेगी। और जो आपके विरोधी हैं, आपके प्रतिस्पर्धी हैं, वो आपके काम में कुछ दिक्कतें पैदा कर सकते हैं, कोई व्यवधान खड़ा करने की कोशिशें कर सकते हैं, लेकिन उनके प्रयासों को आप विफल भी कर पाएंगे। आप इस सप्ताह में घूमने फिरने का योग तो बना हुआ है, लेकिन आ, कम घूमे फिरें, यानी ज़्यादा आपको नहीं घूमना फिरना है, थोड़ा सा आपके लिए ये स्वास्थ्य के लिहाज से अच्छा नहीं होगा। अगर पहले से दिक्कतें चल रही हैं तो आपको थोड़ा सा जो यात्राएं हैं ना, उनको अवॉइड करना होगा। व्यावसायिक दृष्टि से अच्छा है, बाजार और शेयर मार्केट से जुड़े हुए लोगों के लिए अच्छा है, आपको लाभ मिलेगा, लेकिन यहाँ भी सोच समझ कर ज़रूर इन्वेस्टमेंट करें। और अगर मैं बात करूँ, देखिए ऐसे लोगों की जो ठेकेदारी का कार्य कर रहे हैं तो उनके लिए संघर्ष तो है, लेकिन संघर्ष के द्वारा सफलता का बहुत ज़बरदस्त योग है। आपके लिए यहाँ सफलता बहुत अच्छी मिलने वाली है, तो उसके लिए आप बिल्कुल तैयार रहें। बहुत अच्छे लाभ आपको देखने को मिलेंगे और उन लाभों का जो फ़ायदा वो आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा देखिए, अपने परिजनों से प्यार मिलेगा, आनंद का अनुभव कर पाएंगे, अपने पारिवारिक कर्तव्य का पालन भी करेंगे। और ये वीक जो है क्रिएटिव फील्ड से जुड़े युवाओं के लिए बहुत अनुकूल होने वाला है। आप शोध के कामों से जुड़े हैं, लेखन के काम से जुड़े हैं, रचनात्मक फील्ड से जुड़े हैं, तो आपके लिए अच्छा है। और अपने शौक को पूरा करने के लिए आप काम करेंगे और उसमें कामयाबी भी हासिल करेंगे। तकनीकी शिक्षा, मैनेजमेंट, मीडिया, इनमें कुछ नया करने जा रहे हैं तो बहुत अच्छा रहेगा और आपको कुछ नई राहें भी दिखाई देंगी। करियर की चिंता जिनको सता रही थी वो चिंता दूर होगी, क्योंकि यहाँ बड़े अच्छे योग हैं। आप किसी ऐसी चीज़ों से जुड़ सकते हैं जो आपके लिए काफ़ी सेटिस्फेक्शन वाली होंगी। नौकरी में भी पदोन्नति के योग आपके लिए बने हुए हैं। और यहाँ पर्सनल लाइफ की और लव लाइफ की बात की जाए तो पर्सनल लाइफ अनुकूल है। प्रेम जीवन में पिछले दिनों से अगर कुछ परेशानी चल रही थी तो उनसे छुटकारा मिल जाएगा। अविवाहित लोगों के विवाह की बातें आगे बढ़ सकती हैं। कुछ नए प्रेम संबंध भी प्रारंभ होते हुए दिखाई दे रहे हैं और कई शुभ समाचार भी मिलते हुए आपके लिए दिखाई दे रहे हैं। तो कई बार चीज़ें जो हैं वो जैसा आप सोचते हैं उससे हटकर होती हैं। अब पहले ही दिन से जो बुध का राशि परिवर्तन है वो बुधादित्य राजयोग बना रहा है और आपके छठे भाव में बुधादित्य राजयोग बन रहा है। छठा भाव रोग ऋण, रोग ऋण शत्रु का तो होता ही है, प्रतियोगिताओं का भी होता है। तो स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी अच्छा सप्ताह ये रहेगा, बेहद उत्तम कहा जा सकता है। अच्छा, थोड़ा बहुत ना तनाव जरूर रहेगा, लेकिन इस तनाव को आप दूर कर पाएंगे। अब यहाँ देखिए श्राद्ध पक्ष चल रहे हैं, कहते हैं अगर आप अपने पितरों को प्रसन्न करते हैं तो उसका जो बेनिफिट है वो आपको पूरे वर्ष भर देखने को मिलता है। एक वर्ष में एक ही बार पितृपक्ष आता है, तो अपने पितरों के निमित्त तर्पण करें, उनको प्रसन्न करें, उनकी पसंदीदा भोजन बनाकर ब्राह्मण को जिमाएं या फिर भूखे को खाना खिला सकते हैं, तो उसका जो प्रभाव है बहुत ही शुभ आपको देखने को मिलता है। अब चंद्र राशि से शनि दूसरे भाव में, यहाँ कुंभ राशि के जातकों प्रथम भाव में यहाँ स्थित है और प्रथम भाव में यानी कि आपके लगन में विराजमान है, तो ये क्या करेंगे, आपके लिए स्थितियों को बड़ा अच्छे से एक मैनेज करने का तरीका आपको देंगे। कुछ लोगों से सलाह मशवरा आप ले सकते हैं, उनके लिए अच्छा है। और अगर आप अपने प्रेम संबंध को उजागर करना चाहते हैं, घर वालों से अपने प्रेमी को मिलाने के बारे में सोच रहे हैं, तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। आप ये कार्य कर सकते हैं। योग बन रहे हैं। अगर घर में कोई आपको पता है कि कोई ज़्यादा गुस्से वाला है तो थोड़ा सा ध्यान देकर कोई अच्छा समय देखकर आप ये कार्य कर सकते हैं। वेतन वृद्धि का शुभ समाचार मिलेगा, जिसे सुनकर आप अंदर से भावुक हो जाएंगे और परिवार में खुशियां दौड़ेंगी। आपके जो वरिष्ठ हैं और वरिष्ठ अधिकारी हैं उनकी ज़रूर सुनें। पद प्रतिष्ठा में वृद्धि के योग बन रहे हैं। और ये जो सप्ताह है ना, ये ऐसा होगा कि जब आपको लोग सम्मान की दृष्टि से देखेंगे। अब इस सप्ताह में कई ग्रहों का राशि परिवर्तन है, जैसे मंगल का भी राशि परिवर्तन है और मंगल केतु के साथ युति करेंगे आपके भाग्य भाव में। उसके लिए मैं एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि ये काफ़ी जो है मंगल और केतु का एक साथ आना बहुत बड़े चीज़ों के लिए कारण बन सकता है, तो उनके लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो में बताने वाली हूँ। फिलहाल ये सप्ताह उच्च शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े बच्चों के लिए अच्छे हैं, छात्रों को काफ़ी अच्छे फल मिलेंगे। अगर आपका अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है तो अच्छी जगह दाखिले का शुभ समाचार आपको मिल जाएगा, किसी के सपोर्ट से भी ये हो सकता है। और ऐसे छात्र जो विदेश जाकर पढ़ाई करने का सपना देख रहे हैं, उनके ये सपना प्रबल है पूरा होने का, बहुत प्रबल योग बना हुआ है, बहुत ही ज़्यादा उत्तम रिजल्ट मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। मैं कहूँगी ये सप्ताह आपके लिए बहुत अच्छा है। कुछ ऐसे दिन होते हैं जब आपके लिए दान पुण्य के लिए बहुत उत्तम होते हैं, तो ये वही दिन चल रहे हैं। आप इन दिनों का लाभ उठा सकते हैं, अपने लिए कुछ अच्छी चीज़ें आप कर सकते हैं। अब देखिए, कुछ चीज़ें हैं जिनको थोड़ा सा ध्यान रखें, किसी के साथ वाद विवाद में ना पड़ें, लड़ाई झगड़े से दूरी बना कर रखें। और जो इन सात दिनों में सबसे शुभ दिन आपके लिए रहेंगे ना, वो एक तो सोमवार का दिन जो आएगा वो रहेगा बहुत ही ज़्यादा शुभ रहेगा, और शुक्रवार का दिन जो होगा वो भी बहुत ज़्यादा शुभ आपके लिए रहने वाला है। शुभ रंगों की अगर मैं बात करूँ तो सफ़ेद और नीला, ये दो कलर जो हैं आपके लिए इस पूरे सप्ताह के लिए बहुत अच्छे होने वाले हैं। अब उपाय की बात कर लेते हैं, क्या उपाय आपके लिए अच्छा रहेगा। तो उपाय के तौर पर मैं कहूँगी आपसे कि आप हनुमान जी की पूजा करें, क्योंकि मंगल का राशि परिवर्तन दूसरे ही दिन हो जाएगा, तो हनुमान जी की पूजा करना आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।